Hello friends, welcome to GK study. तो deepak sanan कमेटी ने जो है वो अपनी फर्स्ट रिपोर्ट सबमिट कर दी है। मुझे लगा था देखिए कि आप में से मैक्सिमम को इस चीज़ के बारे में पता होगा कि क्या-क्या रिपोर्ट में मेंशन किया हुआ है, तो इसलिए मैंने जो है वो इसके ऊपर वीडियो नहीं बनाई थी। बट फिर हमें जो है वो ईमेल रिसीव हुए, व्हाट्सअप मैसेज आए कि एक बार जो है वो हमें भी बता दीजिए कि deepak sanan कमेटी की जो रिपोर्ट आई है, ये फर्स्ट रिपोर्ट है एक्चुअली। जो आपकी फाइनल रिपोर्ट आएगी वो I think अगले मंथ या वन मंथ बाद आपकी रिपोर्ट आने वाली है। फिलहाल के लिए जो आपकी ये प्रारंभिक रिपोर्ट आई है या फिर फर्स्ट रिपोर्ट आई है, इसको जो है वो कैबिनेट मीटिंग में रखा जा सकता है, ऐसा बोला जा रहा है। तो आज कैबिनेट मीटिंग है, जो भी अपडेट रहेगा वो भी आपको बता देंगे। बट फिलहाल के लिए जो है मुझे लगता है कि आज तो पॉसिबल नहीं होगा कि इसके ऊपर डिस्कशन किया जाए कैबिनेट में, बट अगर हो जाता है तो वो वेल एंड गुड है, होना भी चाहिए। और एक महीने बाद तो क्योंकि आपकी फाइनल रिपोर्ट सबमिट की जाएगी तो आज पूरे पूरे चांसेस हो सकते हैं, ठीक है। तो बाकी जैसा भी रहेगा शाम को आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। तो इसके ऊपर हम बात करेंगे कि क्या-क्या चीज़ें इसमें बोली गई है। बट आगे बढ़ने से पहले देखिए, ये भी एक अपडेट है कि लोक सेवा आयोग जो है वो छः पोस्ट कोड में विज्ञापन जारी करने के लिए जो है वो प्रदेश सरकार से अनुमति मांगी है, ठीक है, मतलब कि HPPSC ने। तो HPPSC बहुत जल्दी जो है वो आपको रिक्रूटमेंट छः पोस्ट कोड पर जारी करेगा। अभी जैसे ही जो है वो आपको यहाँ पर, अ, सरकार से अनुमति मिल जाएगी तो छः पोस्ट कोड के टोटल जो पोस्टें आएंगी वो आएंगी आपकी तीन सौ चौंसठ। ये भी मैं आपको बता देता हूँ कि कौन-कौन सी पोस्टें आएंगी। तीन सौ चौंसठ कुल होंगे आपके पद। अब इसमें क्या है कि इसमें पोस्ट कोड एक तो आपका एक हज़ार बहत्तर है, ठीक है, जिसका जूनियर ऑफिस असिस्टेंट अकाउंट का है, ठीक है, सिविल सप्लाई में। फिर एक हज़ार तिहत्तर है ऑपरेशन थिएटर असिस्टेंट का है, ठीक है। फिर एक हज़ार छत्तीस है जूनियर ऑडिटर स्टेट ऑडिट विभाग में। फिर आपका एक हज़ार अठहत्तर है जे इलेक्ट्रिकल बिजली विभाग में। फिर एक हज़ार पच्चीस है आयुर्वेदिक फार्मासिस्ट आयुर्वेदिक विभाग में, ठीक है। तो ये आपके जो हैं वो आपके यहाँ पर पोस्ट कोड कुछ एक हैं जिनके ऊपर एग्ज़ाम होने वाले हैं। और बाकी जब आएगा तो आपको और पता लग जाएगा कि कौन-कौन से पोस्ट कोड के लिए। तो इनके लिए अभी फ़िलहाल सरकार से, अ, अनुमति मांगी गई है, तो जब अनुमति मिल जाएगी उसके बाद जो है वो HPPSC के द्वारा इनका शेड्यूल जो है वो जारी कर दिया जाएगा। एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, देखिए, अ, एक साल से ज़्यादा ही हो गया है, अ, बहुत सारे लोग, अ, मुझे पता है कि बहुत सारे लोगों का मनोबल जो है वो टूट गया है। तो देखिए, अगर आप तैयारी छोड़ चुके हो तो ठीक है, अगर आप कुछ और कर रहे हो तो उसके ऊपर मैं कुछ और नहीं बोलूँगा। बट अगर आप तैयारी में कंटिन्यू हो और अभी भी आप इंतज़ार में हो कि मुझे एग्ज़ाम देने हैं, तो अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रखिएगा, क्योंकि जब एग्ज़ाम एकदम से आएंगे और आपकी तैयारी उस समय नहीं होगी तो वो फिर कहीं ना कहीं आपकी गलती होगी। तो ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि रात दिन लगे रहिए पढ़ते रहिए, बट थोड़ा थोड़ा जो है वो बुक्स के टच में रहिए, रिवाइज करते रहिए। एक एक टॉपिक को भी डेली पढ़ोगे तो जब एग्ज़ाम आएंगे, अगर आप एग्ज़ाम ही देना चाहते हो यानी कि सरकारी फील्ड में ही जाना चाहते हो, तो आपके ऊपर जो है वो प्रेशर नहीं पड़ेगा। बाकी आपकी चॉइस है, आपकी लाइफ है, अपने तरीके से आप जो है वो चला सकते हो। बात करते हैं देखिए दीपक सानन कमेटी के बारे में। तो यहाँ पर मैं ये सारा कुछ नहीं पढ़ूंगा, मैं आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता दूंगा। देखिए सबसे पहला पॉइंट क्या बोला गया है इसमें, ये बोला गया है कि जो नया आयोग बनेगा, ठीक है, न्यू आयोग तो बनाया ही जाएगा, इसका नाम क्या होगा ये आपको आने वाले समय में पता लगेगा। बट जो ये नया आयोग है इसमें जो भी मेंबर होते थे पहले उनको कम करने का, यानी कि उनके नंबर ऑफ मेंबर्स जो है वो डिक्रीज करने का यहाँ पर सुझाव दिया गया है कि यानी कि सिफारिश की गई है कि मेंबर्स को जो है वो कम किया जाए, क्योंकि आपको पता ही है कि क्लास थ्री में जो है वो इंटरव्यू जो होते हैं वो अब नहीं होते हैं। तो ऐसे में बोला गया है कि भाई ज़्यादा मेंबर्स की भी क्या ज़रूरत है, तो एक लिमिटेड अमाउंट ऑफ मेंबर जो है वो उसमें रखा जाए। दूसरा क्या है कि कानूनी जो है वो आपकी बनाई जाए, क्लास थ्री के लिए नई भर्ती एजेंसी जो है वो वैधानिक नहीं जो है वो आपकी कानूनी बनाई जाए। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैंने आपको पहले भी बताई थी कि ओ एम आर की जगह जो आपकी ओ एम आर है, ठीक है, उसकी जगह पर जो है वो सी बी टी यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो है वो लागू किया जाए। अब देखिए ये सिफारिश करने में, बोलने में अच्छा है कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट अप्लाई किया जाए, बट ये अगर प्रैक्टिकल तौर पर देखें तो पॉसिबिलिटीज़ इसकी अभी जो है वो फिलहाल के लिए नहीं है, ठीक है। अगर आप दो तीन महीने में कमेटी बना देते हो, ठीक है, नया आयोग बना देते हो और उसमें ओ एम आर की जगह सी बी टी रखते हो, तो इसमें क्या करना पड़ेगा? सबसे पहली बात तो आपको हर एक डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में कंप्यूटर सेंटर अच्छे खासे चाहिए, ठीक है। जेवे में आपको पता ही है एक एक लाख बच्चे जो है वो फॉर्म भरते हैं, तो उसमें क्या है कि आपके पास इतने फैसिलिटी होनी चाहिए कि आप इतने बच्चों को जो भी डिस्ट्रिक्ट वाइज होते हैं डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में वहाँ पर अरेंज कर कर सकें, ठीक है। अब ऐसा तो नहीं है कि आप शिमला में या फिर हमीरपुर में आप एक कंप्यूटर लैब बना दें और सारे बच्चे जो है वो वहाँ पर जाएं, ऐसा भी पॉसिबल नहीं है। तो ये बनने में तो टाइम लगेगा भाई सीबीटी वाला। तो अगर दो तीन महीने में नई आपकी जो है वो एजेंसी आ जाती है, ठीक है, या फिर अगले साल ही आती है, तो भी जो है वो पहले जो स्टार्टिंग रहेगी वो ओ एम आर बेस्ड ही मुझे लगता है रहने वाली है। या फिर अगर ये सोचेंगे कि पहले कंप्यूटर लैब्स बनाएंगे, ठीक है, वैसे भी आपको पता ही है कि himachal pradesh को आपदा में कितना नुकसान हो चुका है, तो फिलहाल के लिए तो हर जगह पर कंप्यूटर लैब बनाना, ठीक है, वो अभी जो है वो पॉसिबल नहीं है मेरे हिसाब से। दूसरी चीज़ क्या है कि भाई अभी जो है आपको पता ही है कि अगर थर्ड पार्टी को इसका टेंडर दिया जाता है कि भाई थर्ड पार्टी, तो उसमें जो है वो चीटिंग के चांसेस वगैरह ज़्यादा रहते हैं। तो ये भी सुझाव दिया गया है कि ओ एम आर की जगह जो है वो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो है वो किए जाएं, जो कि फिलहाल के लिए इतना ईजी नहीं है लागू करना। दूसरी चीज़ क्या है कि दो स्टेजेस पर आपके स्क्रीनिंग टेस्ट होंगे, दो स्टेजेस पर, ठीक है। अब ये स्टेजेस किस तरीके की होंगी, या तो ये ये हो सकता है कि भाई एक दिन में आपके दो दो एग्जाम होंगे, ठीक है, बट ऐसा नहीं है। जो आपका HPPSC वाला सिस्टम है, ठीक है, कि भाई दो एग्जाम होंगे सुबह शाम, वो वाला भी हो सकता है। और दूसरी तरफ क्या हो सकता है कि एक एग्जाम आपका पहले प्री हुआ, ठीक है, उसके बाद मेंस टाइप का आपका जो है वो दूसरा एग्जाम हुआ, इस तरीके से भी जो है वो कर सकते हैं। तो ये आपको देखने को मिलेगा आने वाली जो भी आपकी नई एजेंसी होगी उसमें दो स्टेजेस में ही आपके जो है वो एग्जाम होंगे। तो फिलहाल के लिए जो है ये आठ अध्याय, मतलब कि आठ चैप्टर जो है वो इसमें इंक्लूड किए गए हैं। मैंने आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें बता दी। उसके अलावा अगर कैबिनेट में इसको आज डिस्कस किया जाता है तो उसके ऊपर अगर कोई फैसला लिया जाता है या कुछ भी उससे रिलेटेड न्यूज़ आती है तो वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा।
आपके इस बारे में क्या विचार है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। अच्छा, कमेंट मतलब कि कमेंट सेक्शन में या फिर डिस्क्रिप्शन में मैं आपको parikshabooster का लिंक दे दूंगा, आप उसको भी ज़रूर विजिट कीजिएगा, फ्री ऑफ कॉस्ट है। Telegram का भी लिंक मिल जाएगा, उसको भी विजिट कर लीजिएगा। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो बोली गई है। फाइनल रिपोर्ट जो है वो अगले महीने सबमिट हो जाएगी, ठीक है। फिलहाल के लिए आपको पता ही है कि सीएम जो है वो आपदा, आपको पता ही है आपदा जो himachal pradesh में आए हैं वहाँ ज़्यादा बिजी है, तो इन सब चीज़ों के ऊपर डिसीजन उसी के बाद लिए जाएंगे जब वो चीज़ें कम होंगी। तो जो भी रहेगा वो आपके साथ ज़रूर शेयर किया जाएगा। बाकी कमेंट सेक्शन ओपन है, आप एक जेन्युइन तरीके से जो है वो अपनी बात बोल सकते हैं, जो भी आप बोलना चाहते हो। बहुत जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.